नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। आज देश भर में करवा चौथ का त्यौहार मनाया जा रहा है। करवा चौथ पर सुहागिन महिलाएं अपने पति की दीर्घायु की कामना करती हैं। इस दिन करवा के साथ मां पार्वती, भगवान शिव और गणेश जी की पूजा करने का भी विधान है। मुख्यमंत्री श्री Shivraj Singh Chauhan ने कहा कि कमलनाथ जी ने वादे खूब किए, लेकिन निभाया एक भी नहीं। बेटियों की शादी निकाह पर इक्यावन हजार रुपए देने की घोषणा कर दी। बेटियां शादी कर विदा हो गई, बच्चों का जन्म भी हो गया, लेकिन उनके द्वारा घोषणा किए गए इक्यावन हजार रुपए नहीं मिले। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि जिस टीम इंडिया ने वैक्सीन की 100 करोड़ डोज लगाने का असाधारण काम कर दिखाया, वो जल्द ही प्रत्येक देशवासी तक टीके का सुरक्षा कवच भी पहुंचा देगी, ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है। अमित शाह आज जम्मू दौरे पर हैं। यहां उन्होंने कई विकास योजनाओं का उद्घाटन किया। इस दौरान केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि जम्मू कश्मीर में शिक्षा का अलग जगेगा। अमित शाह ने कहा कि अब जम्मू वालों के साथ कोई अन्याय नहीं कर सकता है। जम्मू कश्मीर में सेना और आतंकी के बीच मुठभेड़ जारी है। इस मुठभेड़ में सेना के तीन जवान घायल हो गए हैं। वहीं पकड़े गए आतंकी उस्मान को भी गोली लगी है और जख्मी है। इंदौर शहर में आज शाम हो रहे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का रोमांच देखने को मिल रहा है। शहर की कलाकार शिखा शर्मा ने सतहत्तर सौ वर्ग फीट की रंगोली तैयार की, जिसमें विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा का चित्र बनाया गया। राज्य साइबर सेल द्वारा जारी एडवाइजरी में अभिभावकों से कहा गया है कि बच्चों को हो सके तो मोबाइल नहीं दें। ऑनलाइन क्लासेस के लिए बिना सिम कार्ड का मोबाइल दें। बच्चों को वाईफाई से इंटरनेट इस्तेमाल करने दें। बच्चों की ऑनलाइन एक्टिविटी पर नज़र रखें। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि जम्मू के साथ अन्याय का समय समाप्त हो चुका है। अब कोई आपके साथ अन्याय नहीं कर सकता। अब जम्मू और कश्मीर दोनों का विकास होगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अन्यायी धारा 370 को खत्म कर जम्मू कश्मीर की जनता को उनके अधिकार दिए हैं। संविधान के सभी अधिकार यहाँ के सभी लोगों को मिल रहे हैं। इंदौर नगर निगम ने एल एंड टी कंपनी को शहर भर के विभिन्न इलाकों में 900 किलोमीटर से ज़्यादा के एरिया में लाइनें बिछाने का काम सौंपा था, जो विगत तीन वर्षों में भी पूरा नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से इंदौर निगमायुक्त ने एल एंड टी कंपनी के अधिकारियों को 10 नवंबर तक का अल्टीमेटम दिया है और कहा है कि लाइन चालू करने के साथ नल फिटिंग और कनेक्शन चालू करने की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई तो कंपनी को ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। आज की खबरों में बस इतना ही। धन्यवाद।